एडुकेट सती शुक्ते की और से पत्रकार परीशित का आयोचिन किया गया था जिस्तोरान राखपानिता ज्वाला धोटी उपसे थी इस वक्त उनों ने पुलिसायक तामितेश कुमार पर आरोप लगाती हुए कहा कि वो पुलिस अधिकारियों पर हमें फसाने के लिए दबाउट डाल रहे है और शडियंतर बना रहे है और अपनी नीचे के अधिकारियों को हमें कैसे फसाया जाए इसलिए योजना बनाने के दबाउट डाल रहे है ऐसा आरोप आयचेद बत्रकार परीशिद में अधिवक्ता सतिश उखे नील लगाया इस वरान उनका कहना था कि पहले भी अमितेश कुमार ने मुझे फसाने के उद्देश से यूजना बनाये थी और अभी भी वो यही कर रहे है विशे ऐसा है कि महापूर्टल गोटाडेची चर्चा पुद्ना सुरू जाली है काल मुंबई तक या चैनल नी महापूर्टल गोटाडेचे वप्तित मी दिनांग 27-2020 ला तक्रार के लिए होती त्या बाबत कारवाई जाली नहीं दमी प्रकाशी कर अजये है कि महापूर्टल गोटाडेचे रहे है तर जेवा काल ही बातमी प्रकाशित जली आनि येचे दों-तिन दिवसाधी जवाला धुटे याननी अमितेश कुमार जे पोलीसाइक तैत नाकूर शहर चे तैंचे सस्रे याननी महाविकास अगाडी चा सरकार चा नेत्यांची जी आक्षय पारियें पोस्ट जी आहे तैंचा फेस्बुक वर टकलेया जाचे मदे अमितेश कुमार है तैंचे मित्रा है तैनी पोस्ट पाहे तैन नी तैंची करतवे उता 170 आईपीसि प्रमा ने तैवरदात कारवाई करना तै ने तैंची कारवाई केली नाई तर अमितेश कुमार येंची भाजबाची पश्वबिन पाता, जेवा देवेंद्र फंडवीश येंचा काड़ेकाड़तला जालेला महापोर्टल गोटाड़ाने इतर गोटाड़े जेवा उगरकी सेनार होते इस दर्मियान राखपानेता ज्वाला धोटे ने पलसायक्त अमितेश कुमार को खुली चनौती देती हुए कहा कि मैं उनसे डरती नहीं, उन्हें जो करना है वो कर सकते है जालेली होती और आमी सुध्धा व्यास्पिटावर होतो भारत देश, अपला देश, हाँ विश्वातल्या सर्वात मोठा लोकतंत्र सा देश आहे सग्लयात मोठी डेमोक्राशी विश्वातली अपला देशात लिया है रूल ओफ पीपल, बाय पीपल, फौर पीपल सारी सत्ता जंता के हाथ है अपला धोरन रह लेला है परंतु आज ची देशा ची परिस्थिती ही बदल लेलिया है धोरन बदल लेलिया है जंता के हाथ से भिका खली कटो रहा है आणि सर्व सुत्र, सर्व अधिकार ब्यूरोक्रेट्स चाहताद गेलेला है, लोकशाहिला तड़ा बस लेला है आणि नोकर शाहांसर राज्य या देशात सालुआ है अधिकेर सतिश उके और राकबानेता च्वाला धोटे की और सी जो आरूप लगाए गये है वो कितने सच है और वो कितने जूट है वो तब आने वाला वक्ती बताएगा कैमरा पोसन राजकमार मोड के साथ दिशाहटवार बीसीन न्यूस नाकपुर